गुड मॉर्निंग मेरी प्यारी फैमिली को और आज दिन है फ्राइडे। ओवर वॉइस तो मैं आज सैटरडे को दे रही हूँ, पर ये वीडियो जो है फ्राइडे की है क्योंकि फ्राइडे को मैं जा रही थी सूरज को सूरज को लेके मतलब आगरा Recheckup के लिए। तो मैं लगा रही हूँ खाना क्योंकि पूरे, पूरा दिन लगना था, सुबह जाना था, शाम को वापस आना था। तो मैं खाना लगा रही हूँ तो इसमें आ, मैंने दो सेब कट करके रखे हुए हैं और उसके बाद खाना लगाया। तो ये टिफ़िन सूरज के लिए मैंने अलग पैक कर दिया था और अपने लिए अलग पैक किया था क्योंकि मैं ना सूरज की अभी जो सब्ज़ी बनाती हूँ वो थोड़ा सा कम मिर्च की बनाती हूँ और उसकी अलग बनाती हूँ, यानी कि कभी अलग भी बना देती हूँ, कभी उसकी निकालने के बाद अपनी सब्ज़ी में थोड़ा सा मिर्च मसाले ऐड कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने सूरज का, सूरज के टिफ़िन में सब्ज़ी लगा दी और कुछ ड्राई फ्रूट्स रख दिए हैं क्योंकि पूरा दिन लगना था और घर में उसका जो ना खाने पीने का काफ़ी ध्यान रखा जाता है क्योंकि तो पूरा दिन लगना था तो घर के हिसाब से तो नहीं हो पाएगा, लेकिन फिर भी जितना हम रख सकते थे, जो भी रख सकते थे वो हमने उसके लिए रखा। ड्राई फ्रूट्स रखे, छेना रखे और खाना रखा। उस उसके बाद रियल जूस भी ले गए थे हम उसके लिए। तो ये टिफ़िन हमने उसके लिए अलग लगा दिया था क्योंकि उसकी सब्ज़ी अलग रहती है और उसके बाद हमने अपने लिए अलग लगाया था, अपने लिए और ड्राइवर भैया के लिए। और एक लड़का और था, लेकिन उस लड़के का मुझे पता नहीं था, वो बाद में पता चला, लेकिन फिर भी खाना हो गया था सबके लिए। तो यहाँ पे मैंने अपने लिए ये लगा रही हूँ। तो इस तरीके का टिफ़िन दूसरा नहीं था जैसा मैंने सूरज के लिए लगाया। और ये जो सूरज के लिए मैंने जो टिफ़िन लगाया है, ये देखने में जब मैंने इसको मंगाया था ना ऑनलाइन ऑनलाइन मंगाया था मैंने इसको, तो देखने में मुझे ऐसा लग रहा था ना छोटा सा है, इसमें क्या आएगा, अच्छे से आ नहीं पाएगा। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कि ये ना बच्चे, जैसे छोटे बच्चे होते हैं वो स्कूल जाते हैं उन्हीं के लिए ठीक है, बड़ों के लिए ठीक नहीं है। लेकिन जब आज इसमें मैंने खाना लगाया तो इसमें काफ़ी मतलब अच्छे से खाना आ गया, जितना मतलब हम बड़े के लिए खाना हमें चाहिए उतना खाना इसमें आ गया और अच्छे से मतलब खाना उसमें लग गया। काफ़ी अच्छा टिफ़िन है, मतलब स्पेस काफ़ी है। तो ये हमारा सबका खाना भी लग गया है और उसके बाद हमने खाना रख लिया। तो सूरज के लिए हमने रियल जूस भी रख लिया था और ये आ, जो काला नमक है ये भी हम आ, मैंने रख लिया क्योंकि इसको डाल के ही सूरज ड्राई फ्रूट सॉरी फ्रूट्स वगैरह खाता है, तो इसको भी हमने रख लिया। पहले से तो डाल नहीं सकते थे हम फ्रूट्स में यहाँ से। तो सभी तैयारी होने के बाद अब हमारी बारी है निकलने की।
तो अब हम लोग निकलेंगे और सभी की दुआओं ने जो काम किया ना, वो बहुत मतलब सूरज समझ लो सभी की दुआएँ उसको लगी हैं, जो कि उसकी जान बच गई, दोबारा से उसका समझ लो जन्म हुआ है। कंडीशन ऐसी हो गई थी कि लग नहीं रहा था कि ये बचेगा, लेकिन सभी की दुआओं ने और दवा ने और भगवान की जो है कृपा ने भगवान ने सब मतलब भगवान ने और सबकी दुआओं ने उसको बचा लिया। तो हम लोग निकल गए हैं और ये है सूरज, काफ़ी ज़्यादा वीक हो गया है, लेकिन अब तो फिर भी बहुत ठीक है क्योंकि एक महीना हो चुका है ऑपरेशन हुए और अब तो फिर भी बहुत ठीक है। तो हम लोग निकल चुके हैं और हम लोग पहुंच भी गए हैं और ये है वो हॉस्पिटल जहां हमें, जहां से हमें, जहाँ से हमारा ट्रीटमेंट चल रहा है, ये वो हॉस्पिटल है। और देखिए हम लोग वापस भी आ गए हैं और रास्ते में इतना लंबा जाम लगा है, वापसी में बहुत लंबा जाम लगा था क्योंकि हमने वहाँ पे कोई वीडियो नहीं शूट कर पाई थी हॉस्पिटल के अंदर, शायद अलाउड भी नहीं है और अलाउड का मुझे क्लियर पता भी नहीं है क्योंकि मैंने नहीं की थी। और देखिए मैं वापस भी आ चुकी हूँ, घर पे आ गई हूँ और रास्ते में ना मेरा मन जो है ना सफ़र में ऐसा हो जाता है कि फिर आके मेरा ना तो मेरा कुछ भी खाने पीने का मन करता है, ना ही कुछ काम करने का मन करता है। तो मैं आ गई थी, दीक्षा ने बनाई चाय, तो ये मैंने चाय नमकीन के वो बिस्किट नमकीन के साथ चाय पी। फिर ये एक दो सिंगाड़ा खाया और यहाँ पे दीक्षा ने खाना बना लिया था, करेले की सब्जी और दही के आलू। करेले बन चुके हैं, दही के आलू बन रहे हैं और दीक्षा ने बनाई थी खीर, दूध रखा हुआ था, बोली तो मैंने खीर बना ली, मैंने कहा चलो अच्छा है, तो <clears throat> खीर भी बना ली थी उसने। तो मेरा बिल्कुल मन नहीं हो रहा था कि मैं खाना खाऊं, तो वो मुझसे बोली तो खीर टेस्ट करके देखो कैसी बनी है। तो मैंने थोड़ी सी खीर खाई और फिर मैंने खाना नहीं खाया। तो इसी के साथ ब्लॉग एंड करती हूँ, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye.